दोस्तों, आज हम इस चेंज करने वाले हैं इस thermostat को, यानी इस रिमोट को निकालने वाले हैं, नया लगाने वाले हैं। देखिए वीडियो बहुत ही खतरनाक होने वाला है। तो जैसा कि यहाँ पे नीचे साइड में दो लॉक दिया गया है, तो हम इसको टेस्टर की मदद से इसको निकाल लेंगे। तो टेस्टर की मदद से इसको हम लोग निकाल लेंगे, बहुत ही सिंपल है, निकल जाता है। और यहाँ पे हम लोग लगाने वाले हैं आज Honeywell thermostat. तो जैसा कि ये निकल गया है और यहाँ पे देख सकते हो जो पीछे का पीछे का जो कवर है उसके अंदर दो स्क्रू लगे हुए हैं। तो इन स्क्रूओं को भी खोल लेंगे और देखिए इस तरह का ये वायर है और ये रहा हमारा इसका सर्किट बोर्ड जो कि पूरा निकालेंगे। और पहले हम करेंगे इसका पावर ऑफ, क्योंकि सेफ्टी बहुत ज़रूरी है। तो अभी हमने इसको पावर को ऑफ कर लिया और ये जो वायर है इसको भी हम चेंज करेंगे, क्योंकि जो वायर है इसे यहाँ पे हम सेवन कोर वायर यूज करने वाले हैं। तो ये जो हमारा पैनल है इसको खोल लेते हैं, जो सर्किट है यानी जो हमारा पीसीबी बोर्ड है वो पूरा निकालेंगे इसका। और यहाँ पे दो स्क्रू लगा होता है, तीन स्क्रू सॉरी, यहाँ पे एक ऊपर और नीचे एक साइड में रहता है। ये जो मशीन है इसके तीन स्क्रू रहते हैं। तो आज हम इसको Honeywell जो thermostat होता है उसकी वायरिंग और प्रैक्टिकली पूरा आपको दिखाएंगे। और मैंने बहुत सारे वीडियो के नीचे लिंक दे रखे हैं, जाके आप देख सकते हो कैसे कैसे क्या क्या करते हैं। और इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रैक्टिकली बताऊंगा कि जो Honeywell thermostat होता है उसकी वायरिंग और कैसे कैसे क्या क्या कनेक्ट करते हैं। तो जैसा कि देख सकते हो यहाँ पे पीसीबी लगा हुआ है और इस पीसीबी में आप देख सकते हो इसके फ़ैन की स्पीड के पूरे वायर कनेक्ट किए गए हैं, आउटडोर के वायर कनेक्ट कर गए हैं और इनको हम पूरा डिस्कनेक्ट करेंगे। और यहाँ पे हम अपना जो thermostat का वायरिंग होती है, Honeywell thermostat की वायर, वो आपको कंप्लीट वायरिंग पूरा दिखाएंगे क्या क्या प्रोसेस है। जैसा कि यहाँ पे आप पीसीबी देख सकते हो इसके अंदर क्या क्या लगा हुआ है। यहाँ पे दो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, एक फोर्टी फोर वोल्ट है, देख सकते हो ये जो हमारा ग्रीन कलर का आप दिख रहा होगा आपको, जो ये ग्रीन कलर का है। और जैसे कि ये रिमोट का वायर है तो पहले हम इसको निकाल लेंगे। देखिए ये क्लिप है, इस तरह से निकल गया है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसके अंदर जो हमारा वायर है, जो हम अपना सेवन कोर का वायर यूज करेंगे वो इसके अंदर कनेक्ट कर देंगे। तो जैसे कि यहाँ पे वायर का बंडल बना हुआ है तो इसको अभी हम खोल लेंगे और यहाँ पे इसके अंदर हम अपना जो सेवन कोर का वायर है उसको कनेक्ट कर देंगे इसके अंदर। तो जो हमारा सेवन कोर का वायर है दोस्तों, देख सकते हो ये पाइप है ट्वेंटी फाइव एम एम का और इसके अंदर हमारा देख सकते हो ये वायर अभी हमें खींचा जा रहा है। हमारे दूसरे दोस्त हैं वो दूसरे साइड से खींच रहे हैं इसको। पूरा प्रोसेस आपको दिखाएंगे, वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन आपको हर एक चीज़ बताएंगे कैसे कैसे क्या क्या करते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे उसी वायर में इसको कनेक्ट कर दिया है सेवन कोर का वायर, जिससे हमारी आसानी हो गई। और वायर देखिए इस तरह से अभी ये घुस जाएगा। अगर वायर नहीं जाता है तो आप ग्रीस हो या ऑयल का मदद ले सकते हैं और जिससे आसानी से ये वायर चला जाता है। ऑन फील्ड जो आप काम देखोगे ना दोस्तों, जैसे मैं करता हूँ, जैसे मेरे वीडियो बनाता हूँ, अगर इन वीडियो को आप देखोगे सीखोगे तो आपको बहुत नॉलेज मिलेगा। पढ़िए देखिए, लेकिन हमारा वीडियो भी देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखिए जैसे दोस्तों, जैसे कि ये वायर है, इन पे नंबर कोड लिखा हुआ है, यानी हर वायर पे अलग-अलग नंबर दिया गया है। जैसे कि एक दो तीन चार पाँच छः रहता है और एक येलो ग्रीन, यानी सात वायर रहते हैं इसके अंदर। जैसे कि यहाँ पे हमारा इंडोर के भी पास में देखिए, तो यहाँ पे हमारा इंडोर की वायरिंग के पास ये हमारा इंडोर का जो वायर है वो पहुँच चुका है, जिससे देख सकते हो इसके अंदर पूरे नंबर लिखे हुए हैं। तो इन नंबरों से ही आपको ये कनेक्ट करने हैं। अलग-अलग वायर भी डाल सकते हैं, लेकिन ये हमको सस्ता पड़ता है और अच्छा भी रहता है। तो इसमें हमने एक दो तीन चार पाँच देख सकते हो, इसमें नंबर लिखा हुआ है। बहुत ध्यान से देखेंगे तो आपको ये नंबर मिल जाते हैं और अच्छे भी रहते हैं और आपको बहुत आसानी रहता है कि इसी में आपको एक दो तीन चार पाँच ऐसे ऐसे अलग-अलग वायर रहते हैं और आपका काम हो जाता है। तो ऐसे ध्यान दीजिए, आपको हर एक चीज़ बताएंगे इसमें वायरिंग कैसे करते हैं। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे फेस और न्यूट्रल है और एक बॉडी अर्थ जो कि बहुत ज़रूरी होता है हमारे सिस्टम को सेफ्टी रखने के लिए। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे एल यानी फेस यानी हमारा न्यूट्रल, और ये तीन कनेक्शन है जिससे हमारा फेस न्यूट्रल आता है, यानी इंडोर से हमारा पावर सप्लाई thermostat को जाता है। और ये जो ऊपर का कनेक्शन है हमने
तो ये जो हमारा ऊपर का कनेक्शन है ये आउटडोर को जाता है, देख सकते हो ब्राउन और ब्लू जो वायर है ये एक फेस और एक न्यूट्रल होता है जो कि हमारा ए वन और ए टू का काम करता है। और दूसरे साइड में आप देख सकते हो ये ग्रीन कलर के दो वायर हैं जो कि हमारा 24 वोल्ट होता है, क्योंकि जो हमारा ऊपर contactor लगा हुआ है वो 24 वोल्ट का है। तो देख सकते हो ये हमने ट्रांसफार्मर को यूज किया है, ग्रीन कलर का आपको दिख रहा होगा, नीचे का फेस और ऊपर का न्यूट्रल है और ये 24 वोल्ट का है। यानी अब हम जब हम इसको 220 वोल्ट देते हैं तो ये ट्रांसफार्मर आगे हमको 24 वोल्ट देता है जो कि हमारा आउटडोर में जाता है और ये बॉडी अर्थ का है। इसी तरह से इसका कनेक्शन है दोस्तों, देख सकते हो बहुत ही सिंपल है। अगर वीडियो पूरा लास्ट तक देखेंगे ना आपको पूरा हर चीज़ समझ में आएगा। और ये देखिए ये हमारा फेस वायर और इसका नंबर भी हमने इसमें लिख रखा है, ये एक नंबर है देख सकते हो। और ये दूसरा नंबर जो होता है वो न्यूट्रल है। यहाँ पे एक नंबर देख सकते हो ये ब्राउन वाला वायर में लगा हुआ है, ये हमारा फेस है। और दूसरा नंबर हमारा न्यूट्रल है, यानी न्यूट्रल हमने फ़ैन का भी इसी में लूपिंग किया है और जो हमारा ट्रांसफार्मर है उसका भी न्यूट्रल इसी में लूपिंग किया है। ये देख सकते हो ये दो नंबर है जो कि हमारा नीचे thermostat में जाएगा और बाकी दो ब्लैक वायर और दिख रहे होंगे आपको ये न्यूट्रल वाला। तो ये हमारा एक फ़ैन का है और एक हमारा ट्रांसफार्मर का है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये कनेक्टर के अंदर चार पॉइंट हमने कनेक्ट किया है, देख सकते हो इसमें नंबर भी लिखे हुए हैं, आपको देखने में आसानी होगा। देखिए इसमें भी हमारे पास है तीन है, चार है, पाँच है और ये हमारा छः है। देखिए ये हमारा दो नंबर, तो ये दो नंबर देख सकते हो ये हमारा इसके अंदर लगा हुआ है ट्रांसफार्मर में 220 वोल्ट का, देख सकते हो। तो ये 220 वोल्ट है, जैसे नीचे से जब हमारा सीपी का पावर आता है यानी कंप्रेसर के लिए, और ये हमारा न्यूट्रल वायर देखिए ये हमने दो नंबर में लगाया है। देखिए ये दो नंबर में हमने न्यूट्रल लगाया है क्योंकि यहाँ पे हमने डायरेक्ट ट्रांसफार्मर को न्यूट्रल दे दिया है, क्योंकि हमारा जो thermostat होता है honeywell का वो हमको सिर्फ फेस प्रोवाइड करता है, न्यूट्रल हमको यहाँ से लेना पड़ता है। और यहाँ देख सकते हो चार पाँच छः, चार पाँच छः जो है ये लो मीडियम हाई है, तो अपने हिसाब से आप रख सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे चार पाँच छः, चार को लो रखा है, पाँच को मीडियम रखा है और छः को हाई रखा है। जैसे कि हमारा यहाँ पे रेड ब्लू और वाइट वायर है तो लो मीडियम हाई है, इस तरह से इसकी वायरिंग है दोस्तों, देख सकते हो। हमने ये चारों वायरों को कनेक्टर में यूज किया है, बाकी इसको आपस में लूपिंग कर दिया है।
तो यहाँ पे ये चार और ये पाँच और ये छः जो है हमारे फ़ैन स्पीड के लो मीडियम हाई हैं। और ये जो दो नंबर है ये आपको दिख रहा होगा, ये दो नंबर हमारा कंप्रेसर का वायर है। और ये देखिए वायर दोस्तों, ये हमारा ब्लोअर मोटर का न्यूट्रल है। और दोस्तों सॉरी, ये जो न्यूट्रल वायर है ना, ये तीन नंबर में लगा हुआ है, मैंने आपको दो नंबर में बता दिया था। तो ये तीन नंबर का वायर जो है हमारा नीचे thermostat में तीन नंबर का वायर गया है, ठीक है दोस्तों। और ये देखिए अब यहाँ पे वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है, पूरी कंप्लीट हो चुकी है, पीसीबी पूरी डिस्कनेक्ट हो गई है। हमने यहाँ पे मोटर का कनेक्शन किया है और ऊपर आउटडोर का कनेक्शन किया है। जैसे कि जो दो नंबर का वायर है वो हमारा डायरेक्ट पावर सप्लाई जो है वो ट्रांसफार्मर में जाएगा और वहाँ से ट्रांसफार्मर हमारा क्या करेगा, 24 वोल्ट को 220 वोल्ट को 24 वोल्ट प्रोवाइड बनाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, जब ये 220 वोल्ट बनाएगा फिर आगे जाके हमारा कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा। फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ, इसकी वायरिंग देख सकते हो, बहुत ही सिंपल है दोस्तों। और अभी मैं ये सेफ्टी कवर जो है इसको लगा देता हूँ ताकि कभी भी कोई मेंटेनेंस के टाइम आए तो इसमें हाथ ना लगे और किसी को प्रॉब्लम ना हो। तो इस तरह से इसकी वायरिंग है। अभी मैं आगे आपको बताऊंगा और इसके thermostat की वायरिंग कैसे किया है। और अभी मैं यहाँ पे पावर को ऑन करूँगा, जैसे कि हमारा कनेक्शन पूरा रेडी हो गया है। तो यहाँ पे मैंने पावर को ऑन कर दिया है और अभी मैं आपको नीचे लेके चलता हूँ thermostat के पास। तो दोस्तों जैसा कि मैंने यहाँ पे thermostat को पूरा कनेक्ट कर दिया है, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर। तो ये बहुत ही लाइन से किया है ताकि आपको समझने में आसानी हो। और thermostat की वायरिंग कैसे करती है मैंने डिटेल्स में नीचे वीडियो दे रखा है, आई बटन पे भी दे रखा है, जाके आप देखिए और इस वीडियो को भी पूरा देखिए, इसके अंदर भी मैंने पूरा बता दिया है हर। तो यहाँ आप देख सकते हो जी एल, जी एम और जी एच लिखा हुआ है, यानी जी का मतलब होता है फ़ैन और एन का मतलब न्यूट्रल और ये डब्ल्यू वाई है हमारा कूलिंग का और एल। तो एक एक को समझते हैं। जैसे कि हमारा जी एल दिया गया है यानी लो, जी एम यानी मीडियम, जी एच यानी हाई और एन का मतलब न्यूट्रल और जो वाई है वो हमारा कूलिंग का काम करता है और जो हमारा यल है वो हमारा फेस है। तो फाइनली हमने इसको देख सकते हो ये क्लोज कर दिया है। और अभी हम यहाँ पे देख सकते हो इसका कवर इस तरह से लगेगा। तो पहले इसका जो कवर है ये इस तरह से लगेगा, जो बैक कवर होता है वो लगा के दो स्क्रू लगते हैं और यहाँ पे एक एरो बना हुआ है। तो ये चीज़ आपको देखना है, इसको ऊपर के साइड में रखना है इस तरह से, इसको ऊपर के साइड में रख के और इसको अभी हम दो स्क्रू देख सकते हैं, एक लेफ्ट साइड में एक राइट साइड में। तो पहले हम इसको लेबल रखेंगे, देख सकते हो ये अभी हमारे लेबल पे है और अभी हम इसका लेबल चेक कर लेंगे। देख सकते हो बिल्कुल लेबल पे, यानी सीधा रखना चाहिए ताकि देखने में अच्छा लगे। और अभी हम यहाँ देख सकते हो ये जैक है, तो यहाँ पे बिल्कुल ईजी तरीके से ये लग जाता है। आपको सीधा रखना है, सीधा लगा के जब इसको आप दबा दोगे ना तो ये आराम से देख सकते हो ये बिल्कुल सिंपल ये आसानी से चला गया। तो फाइनली ये कंप्लीट हो गया और हमने पावर ऑन करके रखा ही था, तो देखिए ये चालू कर दिया है। बाकी honeywell thermostat का डिटेल्स में मैंने वीडियो नीचे लिंक दे रखा है, जाके आप देखिए, आपको हर एक चीज़ समझ में आएगा उसके अंदर क्या क्या वायरिंग है, कैसे कैसे ये ऑपरेट होता है। तो फाइनली हमारा ये जो वर्क है वो कंप्लीट हो गया है।
और यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर के जो बटन से फ़ैन का जो स्पीड है वो कम ज़्यादा होता है, बीस से बंद होता है। यहाँ से देखिए भी बंद हो गया, ये ऑन हो गया। और नीचे से इसका मोड चेंज होता है, कूल वेंट और ये ड्राई। यहाँ से आप इसका फ़ैन का स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं। और जो राइट साइड में जो बटन है अप एंड डाउन, उससे आप जो रूम का टेम्परेचर है उसको कम और ज़्यादा सेट अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो इसी तरह से इसकी वायरिंग थी दोस्तों। बहुत ही बेहतरीन वीडियो होगा और आपको समझ में आया होगा, क्योंकि ये मैंने बहुत कोशिश की, मेहनत की कि हर तो यहाँ पे दोस्तों मैंने हर एक चीज़ honeywell thermostat के बारे में बता दिया है। बाकी नीचे लिंक वीडियो का दे रखा है, जाके आप देखिए। Thank you.